Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करने वाले हैं यूट्यूब की 2024 की स्ट्रिक्ट पॉलिसीज के रिलेटेड कि यूट्यूब क्या कहता है 2024 की पॉलिसीज में, और अगर आप इन पॉलिसीज को फॉलो अप नहीं करते तो कभी भी आपका चैनल टर्मिनेट हो सकता है, कभी भी डिलीट हो सकता है और आपको पता भी नहीं चलेगा। तो इन पॉलिसीज के बारे में जानने के लिए, इन पॉलिसीज से बचने के लिए और कैसे अपने चैनल को ग्रो करने के लिए आज की इस वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखिएगा। हेलो गाइस, मैं हूं अदनान, आप देख रहे हैं technicalustadji यूट्यूब चैनल को। तो चलते हैं टेक्नोलॉजीज की दुनिया में।
सब्सक्राइब करें technicalustadji यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, अगर हम बात करें यूट्यूब की पॉलिसीज़ के बारे में तो यूट्यूब की बहुत सारी पॉलिसीज़ हैं, बट उनमें जो टॉप पॉलिसीज़ हैं वो ये हैं कि अगर आप यूट्यूब की कही गई जो टॉप पॉलिसीज़ है उसके ऊपर अमल नहीं करते तो आपके चैनल को, आपकी वीडियो को नुकसान हो सकता है। सिंपल is that कि अगर आप अपनी किसी भी वीडियो में कोई भी यूट्यूब के अगेंस्ट बात करते हैं, कोई ऐसी चीज़ कहते हैं जो कि यूट्यूब ने मना की हो, तो आपकी वीडियो के ऊपर एक आ जाता है स्ट्राइक, जो कि आपकी वीडियो डिलीट भी हो सकती है और परमानेंटली आपके चैनल के ऊपर एक स्ट्राइक भी आ सकता है। सो फ्रेंड, इस कंडीशन में भी हमारे पास तीन ऑप्शंस होते हैं कि हम अपनी सेफ्टी कर सकते हैं, हम उन गलतियों से सीख के अच्छे तरीके से यूट्यूब के साथ चल सकते हैं। बट 2024 की पॉलिसीज में यूट्यूब ने क्लियरली ये बात कर दी है कि मैं इन पॉलिसीज के रिलेटेड आप सभी लोगों के साथ कनेक्टेड हूं और अगर आप इन चीज़ों के ऊपर अमल नहीं करते तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है, आपका चैनल भी टर्मिनेट हो सकता है और आपको स्ट्राइक्स भी भेजी जा सकती हैं। दोस्तों, पहले ये होता था कि जो भी वीडियो आपकी पब्लिकली है उस वीडियो के ऊपर आपको स्ट्राइक पड़ता था या कॉपीराइट पड़ता था, बट आज की पॉलिसीज कुछ ये कहती हैं जो कि अभी मैं आपको रीड करके सुनाने वाला हूं। डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मैं डाल दूंगा, आप जाके इसको रीड आउट कर सकते हैं, जो कि यूट्यूब की ओरिजिनल पॉलिसीज हैं 2024 की। दोस्तों, स्क्रीन के ऊपर आप देख सकते हैं कि यूट्यूब पॉलिसीज के रिलेटेड आपके सामने एक स्क्रीनशॉट है जिसमें साफ और क्लियरली लिखा हुआ है, these policies apply to all types of content on over platforms including for example unlisted and private content, comments, links, community post and thumbnails. This list is not complete. दोस्तों, सबसे पहले हम दो चीज़ों को समझते हैं जो कि अनलिस्टेड वीडियोस हैं और प्राइवेट वीडियोस हैं। इससे पहले ये होता था कि जो भी वीडियो आपकी पब्लिकली है उसके ऊपर आपको स्ट्राइक पड़ती थी, कम्युनिटी वॉल्यूएशंस होती थी जो कि आपको सामना करना पड़ सकता था और आपके चैनल टर्मिनेट होते थे और आपकी वीडियो प्राइवेट होती थी या डिलीट कर देता था जो कि यूट्यूब। बट यहाँ पे वो कह रहे हैं प्राइवेट वीडियो और अनलिस्टेड वीडियो, उसके ऊपर भी हम स्ट्राइक आपको भेज सकते हैं अगर आप उसमें वॉल्यूएशन करते हैं, अगर आप उसमें वो चीज़ें कहते हैं जो कि यूट्यूब मना करता है। अब यहाँ पे आपके लिए ये रिकमेंडेशंस है कि अगर आपका चैनल पुराना है, 2-3 साल पुराना है, तो आप क्या कर सकते हैं, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं कि कौन-कौन सी वीडियोस आपने लिस्टेड की है, प्राइवेट की है, इससे पहले कि आपका चैनल टर्मिनेट हो जाए और आपको बहुत ज़्यादा नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। और इस चीज़ को आपने याद रखना है कि आपने उन वीडियोस को प्राइवेटली नहीं सेव करना, ना आपने अनलिस्टेड करना है, आपने उन वीडियोस को टोटली डिलीट करना है अपने चैनल से। अब दोस्तों थर्ड की बात करें तो कमेंट्स से भी आपके चैनल के ऊपर स्ट्राइक पड़ सकती है, आपका चैनल डिलीट हो सकता है, टर्मिनेट हो सकता है। अब यहाँ पे दोस्तों देखने सुनने में कमेंट्स जो हैं वो एक छोटी सी चीज़ है, बट यूट्यूब की जो पॉलिसीज हैं 2024 की वो इतनी स्ट्रिक्ट हैं कि आपको उनको फॉलोअप करना ही पड़ेगा। अब YouTube कमेंट्स के जरिए कैसे स्ट्राइक आपको भेजेगा, यूं है कि अगर आप किसी के चैनल के ऊपर जाते हैं, वहां पे जाके आप कुछ ऐसे आप वर्ड्स बोल देते हैं जो कि यूट्यूब ने मना किया हुआ है, तो आपके चैनल के ऊपर स्ट्राइक पड़ सकती है अगर वो पर्सन आपको अटैक करता है या आपका फीडबैक देता है आपके कमेंट के जरिए। तो इसलिए आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है, कोई भी ऐसा वल्गर कमेंट आपने नहीं करना जो कि आपके चैनल के ऊपर नुकसान दे। दोस्तों अगर हम नंबर फोर की बात करें तो YouTube लिंक्स के ऊपर भी आपके चैनल के ऊपर स्ट्राइक भेज सकता है। अब YouTube कैसे करेगा कि आपके चैनल के ऊपर वो स्ट्राइक भेजता है, अगर आप यूज़ करते हैं किसी ऐसी एप्लीकेशन को, किसी ऐसी वेबसाइट को, उसके लिंक को यूज़ करते हैं कमेंट्स के ज़रिए किसी के अकाउंट के ऊपर, किसी के चैनल के ऊपर, तो अगर वो पर्सन आपको क्लेम करता है तो यूट्यूब चेकआउट करता है उस वेबसाइट को, एप्लीकेशन को, और अगर वो अगेंस्ट होती है यूट्यूब के तो यूट्यूब आपके चैनल के ऊपर एक स्ट्राइक भेज देता है। तो इस तरह लिंक्स के ज़रिए भी आपके चैनल के ऊपर नुकसान हो सकता है। अब दोस्तों नेक्स्ट की बात करें तो कम्युनिटी पोस्ट आता है। कम्युनिटी पोस्ट में भी अगर आप किसी की भी पिक्चर को या किसी की भी ऐसी लिंक को यूज़ करते हैं जो कि यूट्यूब की पॉलिसीज़ के खिलाफ है, तो आपके चैनल के ऊपर एक स्ट्राइक आ सकती है जो कि आपके चैनल को टर्मिनेट भी कर सकती है। तो दोस्तों आपने सोच समझ के ये काम करना है। अगर कोई और वीडियो भी कम्युनिटी पोस्ट के ऊपर लगा रहे हैं तो वो वीडियो लीगल होनी चाहिए। अगर उस वीडियो के ऊपर स्ट्राइक आ रही है तो आपके चैनल के ऊपर भी स्ट्राइक ऑटोमेटिकली पड़ जाएगी। तो आपने कोई भी ऐसा लिंक यूज़ नहीं करना, कोई भी ऐसी थंबनेल यूज़ नहीं करनी जो कि इलीगल हो। अब दोस्तों लास्ट पॉलिसी की बात करें तो हमारे पास आता है थंबनेल। थंबनेल तो ऑलरेडी बहुत सारी वीडियोस में आपने देखा ही होगा कि थंबनेल के ऊपर भी आपको स्ट्राइक पड़ सकता है। अगर आप वहाँ पे सेक्सुअल एक्टिविटीज़ की पिक्चर्स लगाते हैं या आप कोई भी ऐसी पिक्चर लगाते हैं जो कि यूट्यूब की पॉलिसी के खिलाफ है, तो आपकी वीडियो के ऊपर स्ट्राइक पड़ सकता है। दोस्तों ये थी कुछ 2024 की यूट्यूब पॉलिसीज़ जो कि स्ट्रिक्ट पॉलिसीज़ हैं। अगर आपने यूट्यूब के ऊपर अपना कैरियर सेट करना है, यूट्यूब के ऊपर परमानेंट रहना है, तो आपको इन पॉलिसीज़ को फॉलो अप करना पड़ेगा। इन पॉलिसीज़ के अगेंस्ट नहीं जाना तो यूट्यूब आपके चैनल के अगेंस्ट नहीं जाएगा। दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल के ऊपर नहीं हो तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज के लेटेस्ट वीडियोस डेली बेस के ऊपर आते हैं। और अगर आप चाहते हैं मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले तो बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं तो आप तक उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें। Thank you for watching. इस वीडियो को शेयर करें अपने व्हाट्सएप और यूट्यूब फ्रेंड्स के साथ। Thank you for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।